Coffee shop जो कि आज के टाइम में इंडिया में बहुत तेज़ी से ग्रो होने वाला बिजनेस है। अगर हम 2017 से अब तक का रिकॉर्ड उठाकर देख लें कॉफ़ी शॉप का, तो करीब करीब 11% तक की बढ़ोतरी हुई है वहाँ पर शॉप्स की भी और साथ में पीने वालों की भी। अब जब इतनी ज़्यादा तेज़ी से ये कॉफ़ी शॉप का बिज़नेस लगातार ग्रो हो रहा है तो आप क्यों नहीं स्टार्ट करेंगे? अगर आप कॉफ़ी शॉप को स्टार्ट करना चाहते हैं और आप नहीं जानते हैं कि इसमें कौन कौन से स्टेप्स आपको चुनने होंगे और कैसे आप अपनी खुद की एक कॉफ़ी शॉप स्टार्ट कर सकते हैं, तो ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ आप ही के लिए है। क्योंकि आज की इस वीडियो में हम 6 ऐसे पॉइंट्स पर बात करने वाले हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एक कॉफ़ी शॉप को स्टार्ट करने के लिए। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। हेलो एंड welcome friends, मेरा नाम है Anoop singh और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। इसी तरीके से हाई क्वालिटी एजुकेशनल वीडियोज़ को देखने के लिए इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हाँ, साथ में आने वाले बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आप किसी भी लेटेस्ट वीडियो की लेटेस्ट अपडेट मिस ना कर सकें। So let's get started. Point number 1 कि कॉफ़ी शॉप स्टार्ट करने के लिए आपको जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होनी चाहिए वो होनी चाहिए कि आपका लोकेशन क्या है, क्योंकि लोकेशन पर ही पूरी तरीके से निर्भर करता है आपकी कॉफ़ी बिकेगी या फिर नहीं बिकेगी, या फिर आपकी कॉफ़ी शॉप चलेगी या फिर नहीं चलेगी। अब इसके लिए अच्छा सा लोकेशन क्या हो सकता है, या तो आप किसी बड़े शहर में जाएंगे, आसपास कोई शॉपिंग मॉल हो वहाँ पर आप स्टार्ट कर सकते हैं, आसपास कोई रेलवे स्टेशन या बस स्टैंड जैसी चीज़ें, या फिर कोई मूवी कॉम्प्लेक्स हो, मूवी थिएटर हो, वहाँ पर आप इसे स्टार्ट कर सकते हैं, या फिर कोई थिएटर ग्रुप हो वहाँ पर आप इसे स्टार्ट कर सकते हैं। कुल मिलाकर ऐसी जगह जहाँ पर लोग अपनी फैमिली के साथ, अपने पार्टनर के साथ आते हैं, आप ऐसी जगह चुन सकते हैं। Now point number 2, अब किसी भी शॉप के लिए या फिर किसी भी ब्रांड के लिए या फिर किसी भी कंपनी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है उसका लोगो। तो अगर आप एक कॉफ़ी शॉप स्टार्ट करना चाह रहे हैं और आप ये चाहते हैं कि आप उसे एक बड़े लेवल पर, एक बड़े स्तर पर लेकर जाएंगे, कल को आपके शॉप की फ्रेंचाइजी अलग अलग जगहों पर खुले, अगर आप ऐसा चाहते हैं तो जाहिर सी बात है कि आपके पास होना चाहिए आपकी कंपनी का या कॉफ़ी शॉप का, आपके अगर छोटी सी दुकान भी है तो उसका भी एक लोगो होना चाहिए, और लोगो होना चाहिए थोड़ा प्रोफेशनल टाइप का। ऐसा लोगो होना चाहिए जिसको देख के भाई मज़ा आ जाए, हाँ भाई इसको देख के ही ऐसा लगे कि हाँ उसके अंदर जाकर एक बार तो कॉफ़ी पीना ही चाहिए। तो अट्रैक्टिव सा लोगो बनाए ताकि लोगों को अच्छा लग सके आपके शॉप पर आते हुए और उनको ऐसा लग सके कि वो किसी प्रोफेशनल जगह पर जा रहे हैं। अब बात करते हैं यहाँ पर पॉइंट नंबर 3 कि आपको इसके लिए किन किन कागज़ों की ज़रूरत पड़ सकती है, किन किन लाइसेंस की ज़रूरत पड़ सकती है। तो देखिए, सबसे पहले तो आपकी कंपनी रजिस्टर्ड होनी चाहिए, फिर वो LLP हो या फिर प्राइवेट लिमिटेड हो, आप जैसा करवाना चाहें। इसके बाद आपके पास जो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ आती है, क्योंकि यहाँ पर आप किसी खाने पीने की चीज़ को लेकर व्यापार करने जा रहे हैं, तो आपके पास food safety standard authority of India का लाइसेंस होना चाहिए, जिसे हम FSSAI के नाम से जानते हैं। पर आप FSSAI का लाइसेंस तभी लें जब आपका टर्नओवर साल का 12 लाख रुपए से ऊपर जाता है। अगर उससे नीचे रहता है तो आप अभी इतना गौर मत करिए इस पर। पर इसके अलावा अगर आपका टर्नओवर ज़्यादा जाता है तो आपको एक चीज़ की और ज़रूरत पड़ेगी, वो होगा आपका GST number, क्योंकि भाई कम से कम अगर 20 लाख से ऊपर आपका जाता है तो आपको GST bill भरने की ज़रूरत पड़ेगी।
ये आपका और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया दोनों का हक बनता है कि वो आपसे टैक्स लेगी और आपका हक बनता है कि आपको टैक्स देना पड़ेगा। पॉइंट नंबर 4, अब आपको यहाँ पर ज़रूरत पड़ेगी अगर आपने पहले के सारे काम निपटा लिए हैं, जैसे कि आपने अपनी शॉप डिसाइड कर ली किस लोकेशन पर होगी, उसको रेंट पर ले लिया या फिर आपने परचेस कर लिया है, वो सब कर लिया है, तो यहाँ पर आपको ज़रूरत पड़ने वाली है एक मेन्यू की कि भाई आपके कॉफ़ी शॉप का मेन्यू क्या होगा। आप कॉफ़ी शॉप का मतलब ये नहीं होता है कि आप वहाँ पर गए सिर्फ अपने कॉफ़ी बनाना स्टार्ट कर दिया, बिकना शुरू हो गए, नहीं। कॉफ़ी शॉप में आपको और भी कई सारी चीज़ें रखनी होती है, जैसे अलग अलग टाइप्स की कॉफ़ी होती है, कोल्ड कॉफ़ी, हॉट कॉफ़ी, ये सारी अलग अलग कॉफ़ी होती हैं। टी रख सकते हो आप यहाँ पर, बर्गर रख सकते हो, पेटीज रख सकते हो, कोल्ड ड्रिंक रख सकते हो या फिर मोमोज रख सकते हो। ये सारी चीज़ें, छोटी छोटी चीज़ें जो होती हैं, इनको आप रख सकते हो धीरे धीरे अपने बिजनेस को ग्रो करने के लिए। आपको एक पूरा मेन्यू डिसाइड करना है और उसे एक जगह पर छपवा देना है। ध्यान रहे मेन्यू ऐसा होना चाहिए जो आपके वहाँ पर आपने सेफ रखा है बनाने के लिए या फिर आप खुद बनाते हो, तो जो जो चीज़ें आप खुद बना सकते हो वही वही चीज़ें रखें। ऐसा मत रखिएगा मेन्यू में कि बना नहीं पा रहे हैं और मेन्यू में लिखा हुआ है तो फिर वो उसका बैड इम्पैक्ट पड़ता है। पता चले कोई कस्टमर आया, उसने ऑर्डर किया और आप तो कहोगे सर ये अवेलेबल नहीं है, तो वो गुस्सा हो जाएगा कि भाई यहाँ पर लिख क्यों रखा है अगर ये अवेलेबल नहीं है। तो इससे आपकी जो कॉफ़ी शॉप होगी उसकी छवि खराब होगी, इससे ज़्यादा और कुछ नहीं। पॉइंट नंबर 5, अब आपको यहाँ पर आपकी जो शॉप है वहाँ पर आपको जो जो चीज़ों की ज़रूरत पड़ने वाली है वो सारी चीज़ें आपको रख लेनी है, जैसे कि automatic drip coffee maker, espresso machine, industrial coffee grinder, या फिर इसके अलावा अगर हम बात करें कि आपके पास प्रोडक्ट कौन कौन से होने चाहिए, तो जैसे आपके पास दूध होना चाहिए, मिल्क, पानी होना चाहिए, कॉफ़ी पाउडर, और जो जो चीज़ें आपके पास ज़रूरत पड़ेंगी कॉफ़ी बनाने के लिए वो सारी चीज़ें आपके पास अवेलेबल होनी चाहिए, ताकि बाद में आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो सके किसी भी टाइप की अगर आप एक बार शॉप को स्टार्ट कर लेते हैं तो। नाउ अब बात करते हैं पॉइंट नंबर 6 की कि इसमें आपका इन्वेस्ट कितना होने वाला है। तो सीधी बात अगर हम बोले तो अगर आप छोटे लेवल पर कहीं कॉफ़ी स्टॉल खोलते हो तो वहाँ पर आप इन्वेस्ट कर सकते हो 50,000 रुपये से 1 लाख के बीच में। पर यहाँ पर अगर हम बात करें कि आप बड़े स्तर पर खोलते हो, किसी बड़ी कंपनी की फ्रेंचाइजी लेते हो, तो इसके लिए आपका इन्वेस्टमेंट भी थोड़ा बड़ा हो जाता है। यहाँ पर आपका 5 से 10 लाख के बीच में इन्वेस्टमेंट हो सकता है। अब ये जो मैंने आपको बताया है इसमें आपके ये सारे खर्चे, मशीन, सेफ का खर्चा, इसके अलावा ज़मीन आपकी और उसको बनाने का जितना खर्चा आएगा, ये सारी चीज़ें मिलाकर हैं। बाकी रेट इससे ज़्यादा भी जा सकता है अगर आप किसी बहुत महंगे एरिया में परचेस करते हो ज़मीन, या फिर किसी महंगे एरिया में किराए पर दुकान लेते हो, या फिर अगर आप थोड़े लो एरिया में लेते हो जहाँ पर इतना महंगा नहीं है तो इससे कम भी रह सकता है। वो डिपेंड करता है कि आपकी ज़मीन की कीमत कितनी है। ओके गाइस, ये थे 6 वो पॉइंट्स जिनको फॉलो करके आप एक कॉफ़ी शॉप स्टार्ट कर सकते हो। वीडियो अच्छी लगी तो Instagram पर फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वरना आप Instagram पर जाकर सर्च भी कर सकते हो Anoop Singh _ASK। Video अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।